हेलो दोस्तों, आज आप सब लोगों को मैं कहानी बताने के लिए आया हूं, ISRO की कहानी। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो आए दिन नए नए मुकामों को हासिल कर रही है, उस ISRO की कहानी। ये ISRO शुरू कैसे हुई, इन्होंने आज तक क्या-क्या किया, सब कुछ देखेंगे एक छोटे से इस कहानी के स्वरूप में। ISRO शुरू होने के पहले हमारे भारत में एक दूसरी ही संस्था कार्य करती थी जो इनकोस्पार नाम से पहचानी जाती थी। इनकोस्पार, इसका लॉन्ग फॉर्म है Indian National Committee for Space Research. इसकी स्थापना करने में एक व्यक्ति का बहुत महत्वपूर्ण रोल था और उनका नाम था डॉक्टर विक्रम साराभाई। डॉक्टर विक्रम साराभाई जो है, इनको सबसे पहले जरूरत महसूस हुई कि हमारे भारत का खुद का एक स्पेस प्रोग्राम होना चाहिए। इन्होंने जवाहरलाल नेहरू को, नेहरू को मिलकर बताया कि भारत को स्वतंत्रता मिलने का जो पार्श्वभूमि है, भारत को स्वतंत्रता मिलने के जस्ट पहले सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ है और इस वर्ल्ड वॉर में हमें स्पेस प्रोग्राम की जरूरत बार-बार दिखाई दी है, तो हमारे स्वतंत्र भारत का भी एक स्पेस प्रोग्राम होना चाहिए। तो जवाहरलाल नेहरू ने बोला कि ओके, एक कमेटी स्थापन कर देते हैं, एक कमेटी बना देते हैं, Indian National Committee for Space Research. यह एक कमेटी थी, कोई ऑर्गेनाइजेशन या कोई संस्था का दर्जा नहीं था, पीएमओ के अंदर काम करने वाली एक कमेटी। इस कमेटी ने भी अलग-अलग मुकाम हासिल किए। कमेटी तो बनी, उस कमेटी को बनाने के लिए सबसे ज्यादा मेहनत जिन्होंने ली थी डॉक्टर विक्रम साराभाई, इन्होंने इस कमेटी को कुछ टारगेट्स दिए। उस टारगेट में सबसे पहला टारगेट था साउंडिंग रॉकेट बनाना। अब ये साउंडिंग रॉकेट क्या होते हैं? स्पेस प्रोग्राम है, इसका मतलब है कि हमें बहुत ऊंचाई तक जाकर के ढूंढना है कि क्या-क्या है। बहुत ऊंचाई पर हमें सैटेलाइट्स छोड़ने हैं, हो सके तो चांद पर जाना है, वगैरह वगैरह। लेकिन अगर इतनी ऊंचाई पर जाना है तो सबसे पहले हमें अपर एटमॉस्फेयर का पढ़ाई करना पड़ेगा। अपर एटमॉस्फेयर का पढ़ाई करना है तो वहां तक हमें एटलीस्ट रॉकेट तो ले जाने पड़ेंगे। वहां के रॉकेट्स जो है, उन रॉकेट्स को, उतनी ऊंचाई पर पहुंचने वाले रॉकेट्स को डिजाइन करना, यह साउंडिंग रॉकेट प्रोग्राम का सबसे पहला चरण था। पूरे स्पेस प्रोग्राम की नींव इस चरण में छुपी हुई थी और ऐसे साउंडिंग रॉकेट्स हमने बनाए। जब इनकोस्पार की स्थापना 1962 में हुई थी, इमीडिएटली उसके बाद 1963-64 को हमने साउंडिंग रॉकेट डिजाइन करना शुरू कर दिया था। और हमारे साउंडिंग रॉकेट का सक्सेस देखते हुए कई सारे अलग-अलग देशों ने भी आ आकर हमें विनती करना शुरू कर दिया कि प्लीज हमारा ये वाला इंस्ट्रूमेंट आपके रॉकेट पे लगा दीजिए, प्लीज हमारा ये वाला इंस्ट्रूमेंट आपके रॉकेट पे लगा दीजिए। उसके वजह से उन देशों को भी उतने ऊपर जाने वाले एटमॉस्फेयर की पढ़ाई करना आसान हो गया, उतने ऊपर जाने वाले एटमॉस्फेयर का एनालिसिस करना आसान हो गया।
जबकि हम लोगों ने एनालिसिस करके ये खोज निकाला कि इतने ऊपर के एटमॉस्फेयर पर रॉकेट कैसे सर्वाइव करेंगे। उसी समय पर इनकोस्पार एक और चीज पर काम कर रही थी, जिस चीज को हम बोलते हैं कि हमारे देश में आने वाले समय में कौन-कौन से प्रोग्राम्स चलेंगे, इन प्रोग्राम्स के लिए एक प्रॉपर डिटेल प्लान बनाना, और उस प्लान का नाम था space programme, Indian space programme. Indian space programme के तहत इनकोस्पार, इनकोस्पार को डिसॉल्व कर दिया गया और ISRO की स्थापना की गई। अब हमारा जो स्पेस प्रोग्राम है एक कमेटी के हाथों से निकल के एक बड़ी संस्था के हाथ में चला गया था, जिसे हम बोलते हैं इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। यह एक ऑर्गेनाइजेशन थी जिस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कई सारे अन्य संस्थाओं की स्थापना अभी होनी थी। आज हम लोग उन कई सारी संस्थाओं का नाम देखते भी हैं। इस स्पेस प्रोग्राम को शुरू करने के लिए डॉक्टर विक्रम साराभाई, इन्होंने कई लोगों के साथ कॉन्ट्रैक्ट्स किए, हमारे गवर्नमेंट को भी कई सारी चीजें एक्सप्लेन की और ISRO की स्थापना करवाई। अब ये ISRO जो है, ये ISRO ने एक नया युग भारत में लाया, जिसे हम स्पेस का काल, स्पेस का समय, स्पेस का युग ऐसे बताते हैं। ISRO के अंदर कई सारे प्रोजेक्ट शुरू हुए, जिसमें दो मुख्य प्रोजेक्ट थे। एक प्रोजेक्ट था सैटेलाइट बनाने का प्रोजेक्ट और दूसरा था उन सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए लॉन्चर्स बनाने का प्रोजेक्ट। सैटेलाइट बनाने वाले प्रोजेक्ट में सबसे पहले आर्यभट्ट नाम का सैटेलाइट बनाया गया। यह आर्यभट्ट सैटेलाइट जो है, इस सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए हमारे भारत के पास कोई लॉन्चर नहीं था। हमारे पास जो रॉकेट थे वो सारे के सारे साउंडिंग रॉकेट्स थे, जो आर्यभट्ट को बहुत से बहुत अपर एटमॉस्फेयर तक ले जा सकते थे। वहां पर पहुंचने के बाद वो फिर से नीचे गिर जाता। तो भारत ने रशिया को विनती की कि क्या आप हमारा सैटेलाइट स्पेस में, ऑर्बिट में एस्टेब्लिश कर पाओगे? रशिया ने बताया कि हाँ, हम कर देंगे। और तभी भारत को भी इस चीज की जरूरत महसूस हुई कि अगर आगे चल के हमें हमारे खुद के सैटेलाइट खुद ही स्पेस में एस्टेब्लिश करने हैं, स्पेस में ऑर्बिट में संस्थापित करने हैं, तो हमें हमारे खुद के लॉन्चर्स होने चाहिए। और फिर ये आर्यभट्ट का काम पूरा होते ही हमने हमारे लॉन्चर्स बनाना शुरू कर दिया। सबसे पहला लॉन्चर था एस एल वी थ्री। हालांकि एस एल वी थ्री की कहानी थोड़ी सी हम सब लोगों को पता होनी चाहिए, पता तो चले कि हमारे बारे में किसने क्या कहा है। एस एल वी वन और एस एल वी टू के जब एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे तो वो फेल हो रहे थे, और वो फेल होते ही इंटरनेशनल लेवल पे जो जो न्यूज़पेपर इस चीज को फॉलो कर रहे थे, जो जो न्यूज़पेपर हमारे भारत के बारे में उटपटांग सी बातें छापते हैं, उन न्यूज़पेपर्स ने यह छाप दिया कि S L V three is going to be a short lived drama of India.
उन्होंने इसको शॉर्ट लिव्ड ड्रामा ऐसे बताकर उसकी अवहेलना करने की कोशिश की थी। हमारे शास्त्रज्ञों के अथक प्रयास से और हमारे पूर्वजों के पुण्य आशीर्वादों से एस एल वी थ्री जो है वो सक्सेसफुल हुआ। एस एल वी थ्री ने हमारे देश के कई सारे सैटेलाइट्स लॉन्च किए, लेकिन एस एल वी थ्री के बाद शास्त्रज्ञों को ध्यान में आया कि सिर्फ सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल बनाकर कोई फायदा नहीं, अगर हमें सैटेलाइट लॉन्च करने ही हैं तो उन लॉन्च व्हीकल को उड़ान भरने के बाद हमें कंट्रोल करते आना चाहिए। इस चीज को बोलते हैं ऑग्यूमेंटेशन, और इसके लिए हम लोगों ने बनाया ऑग्यूमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जिसको एडवांस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ऐसे पहले कहा गया था, उसका नाम बदलकर फिर ऑग्यूमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ऐसे कर दिया। ऑग्यूमेंटेड सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल जो है, यह लॉन्च व्हीकल लॉन्च करने के बाद, मतलब उड़ान भरने के बाद हमारे जो वैज्ञानिक है उसको कंट्रोल कर सकते थे, हमारे जो शास्त्रज्ञ है उसको कंट्रोल कर सकते थे। एस एल, ए एस एल वी यह भारत का एक one of the important success रहा। आप खुद देख सकते हो कि एस एल वी से ए एस एल वी काफी एडवांस था, उसको काफी सारे स्ट्रैप ऑन बूस्टर्स भी थे। ए एस एल वी के मदद से हमने कई सारे सैटेलाइट लॉन्च करना शुरू किया, लेकिन फिर वंस अगेन हमारे शास्त्रज्ञों को या वैज्ञानिकों को ऐसे लगा कि हमें अब पोलार सैटेलाइट लॉन्च करने चाहिए। पोलार सैटेलाइट का अर्थ होता है जो उत्तर ध्रुव से लेकर दक्षिण ध्रुव तक पृथ्वी के इर्द गिर्द परिक्रमा लगाते रहे, और यह पीएसएलवी नाम के लॉन्च व्हीकल से संभव होने वाला था। तो हमने पीएसएलवी बनाया। पीएसएलवी में दो वर्जन बनाए, एक था पीएसएलवी जिसे कोर अलोन भी कहा जाता है, पीएसएलवी सी ए, और दूसरा पीएसएलवी एक्सएल जिसको विथ स्ट्रैप ऑन बूस्टर्स लगाया जाता है। मैं दिखाता हूं आपको। पीएसएलवी जो है, ये वाला जो पीएसएलवी है आपको दिख रहा है, अगर ये बीच वाला पीएसएलवी जो है वो ही अगर सिर्फ रहता है तो उसे कहते हैं पीएसएलवी कोर अलोन। इसकी क्षमता थोड़ी सी कम होती है, थोड़ा सा कम वजन का सैटेलाइट थोड़ी सी कम ऊंचाई पर संस्थापित किया जा सकता है। लेकिन अगर थोड़ा ज्यादा वजन वाला सैटेलाइट डाल, डालना है और उसको थोड़ी ज्यादा ऊंचाई पर ले जाना है तो हमें ये स्ट्रैप ऑन बूस्टर, जो छह स्ट्रैप ऑन बूस्टर्स है वो लगाने होते हैं। ये स्ट्रैप ऑन बूस्टर जो है इस पीएसएलवी को ज्यादा ऊंचाई पर जाने के लिए मदद करते हैं। ये हो गया पीएसएलवी एक्सएल। अगर यही स्ट्रैप ऑन बूस्टर्स निकाल देंगे तो वो हो गया पीएसएलवी कोर अलोन। और ये हमारे देश का सबसे सक्सेसफुल और सबसे फेमस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है। पूरे दुनिया के तकरीबन हर देश के कई सारे, कई सौ सैटेलाइट्स इस पीएसएलवी ने लॉन्च किए, इस पीएसएलवी ने अलग-अलग ऑर्बिट्स में संस्थापित किए। लेकिन पीएसएलवी के बाद भी जब वैज्ञानिकों को पता चला कि यार कुछ सैटेलाइट्स ऐसे होने चाहिए जो चौबीसों घंटे भारत के ही अवकाश में बने रहे, ऐसे सैटेलाइट को भूस्थिर सैटेलाइट्स, भूस्थिर उपग्रह भी कहा जाता है, जो पृथ्वी की तुलना में, पृथ्वी की अवधारणा में स्थिर होते हैं। उनको इंग्लिश में भी कहा जाता है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट, मतलब जिस गति से पृथ्वी घूमती है उसी गति से यह सैटेलाइट भी घूमते हैं। लेकिन अगर ऐसे सैटेलाइट अगर हमें संस्थापित करने हैं तो वह ऊंचाई आती है 36,000 किलोमीटर की। 36,000 किलोमीटर तक अगर सैटेलाइट ले जाने हैं, मतलब पीएसएलवी के तकरीबन अस्सी, 70 से 80 गुना ऊंचाई पर ले जाने हैं, तो ऑब्वियसली बड़ा वाला व्हीकल लगेगा। अगर इतने दूर सैटेलाइट है तो उसका आकार भी उतना बड़ा होगा। तो जीएसएलवी को अब बड़े सैटेलाइट ज्यादा ऊंचाई पर ले जाने थे, तो जीएसएलवी भी उतना ही बड़ा और उतना ही ज्यादा ताकतवर बनाया गया। और जीएसएलवी से का इस्तेमाल करके हमने कई बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लॉन्च किए, जिसमें गगन भी आता है, जिसमें आईआरएनएसएस भी आता है, कई सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो हमने वहां पे लॉन्च किए। जीएसएलवी जो है, ये जीएसएलवी के बाद भी हमारे वैज्ञानिकों को ऐसे लगा कि यार सिर्फ सैटेलाइट नहीं, हमें मानवों को भी अवकाश में भेजते आना चाहिए। ज्यादा वजन वाले सैटेलाइट्स, ज्यादा वजन वाली चीजें हमें उतनी ऊंचाई तक भेजते आनी चाहिए। और इसीलिए जीएसएलवी को मॉडिफाई करके हमने जो विकसित किया वो था जीएसएलवी मार्क थ्री या एलवीएम मार्क थ्री। ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ ये एस्ट्रोनॉट्स को अवकाश में ले जाने की क्षमता रखता है। जीएसएलवी मार्क थ्री या एलवीएम मार्क थ्री का प्रदर्शन हमने कल ही देखा है चंद्रयान तीन के लॉन्च में। चंद्रयान तीन को लॉन्च करने के लिए हमने जीएसएलवी मार्क थ्री का इस्तेमाल किया। इसकी क्षमता कई गुना ज्यादा वजन वाले सैटेलाइट्स या फिर कंटेनर्स जिसमें एस्ट्रोनॉट होंगे, ऐसे कंटेनर्स, इनको अवकाश में ले जाने की है और ज्यादा ऊंचाई तक संस्थापित करने की इसमें क्षमता है। ये जो जीएसएलवी मार्क थ्री है, एलवीएम मार्क थ्री है, इसको पढ़ते वक्त या फिर एसएलवी को पढ़ते वक्त, एएसएलवी को पढ़ते वक्त, पीएसएलवी को पढ़ते वक्त, जीएसएलवी को पढ़ते वक्त सभी शास्त्रज्ञों को और इवन अपन, हम सब स्टूडेंट्स को भी ध्यान में आता है कि ये जो सब लॉन्च व्हीकल्स है ये रीयूज नहीं हो सकते। एक बार लॉन्च कर दिया, सैटेलाइट अवकाश में छोड़ दिया, वो समंदर में जाके कहीं गिर जाते हैं, उनका रीयूज नहीं हो सकता। पूरा की पूरा लॉन्च व्हीकल फिर से एकदम सिरे से शुरू से बनाना शुरू करना पड़ता है। लेकिन इसी समस्या को हल करने के लिए हमारे शास्त्रज्ञों ने एक रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बनाना शुरू किया। रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल जो है, यह रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल बार-बार यूज करते आएगा। जितने बार आप सैटेलाइट लॉन्च करोगे उतनी बार वो सैटेलाइट को छोड़कर फिर से जमीन पे आके बैठेगा।
अगर ये सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल अवकाश से जमीन पर फिर से आने की क्षमता रखता है तो क्यों नहीं ये सैटेलाइट्स को जैसे ले जा सकता है वैसे एस्ट्रोनॉट्स को वापस नहीं ला सकता। जिन एस्ट्रोनॉट्स को हम अवकाश में छोड़ेंगे उन एस्ट्रोनॉट्स को वापस लाने की क्षमता इस H R L V hybrid reusable launch vehicle के अंदर है। एच आर एल वी जो है, आर एल वी जिसे कहा जाता है, एच आर एल वी जो है वो हमने ऑलरेडी बना दिया है, लेकिन उसको टी डी रखा है, टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर के लेवल पे रखा है। टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर क्या होता है? जब हमें दुनिया को बताना हो कि एक्स वाई जेड टेक्नोलॉजी हमारे पास है, लेकिन हम उसका अभी इस्तेमाल नहीं कर रहे, इस्तेमाल नहीं कर रहे इसका मतलब हमारे पास नहीं है ऐसा ना समझो, हमारे पास है। ये जब हमें दिखाना हो तब हम टीडी का इस्तेमाल करते हैं, टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर का इस्तेमाल करते हैं। ये एक प्रोटोटाइप होता है, लेकिन सिर्फ प्रोटोटाइप नहीं होता, उसका एक्चुअल में लॉन्च करके भी दिखाया जाता है कि हमारे पास फुल्ली फंक्शनल विदाउट एरर काम करने वाली पूरी टेक्नोलॉजी है। और इस टेक्नोलॉजी का डेमोन्स्ट्रेशन हमने किया। लेकिन इतने सारे बड़े-बड़े सैटेलाइट्स लॉन्च करते करते वैज्ञानिकों को यह भी ध्यान में आया कि आने वाला जमाना नैनो टेक्नोलॉजी का जमाना है, छोटे-छोटे सैटेलाइट्स उसमें विकसित किए जाएंगे। कई सारे देशों ने तो विकसित करना शुरू भी कर दिया कि छोटे-छोटे सैटेलाइट्स को लॉन्च किया जाए। अब इतना छोटा सा सैटेलाइट होगा तो क्या पीएसएलवी, जीएसएलवी जैसे इतने बड़े-बड़े लॉन्च व्हीकल्स लगेंगे? इतना सारा फ्यूल उसके लिए हम जलाएंगे? नहीं जलाएंगे। ISRO को भी ये ध्यान में आ गया, तो ISRO ने एक ऑलरेडी नया सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल विकसित किया जिसे हम कहते हैं S S L V, small satellite launch vehicle. ये नैनो टेक्नोलॉजी से बने हुए छोटे-छोटे सैटेलाइट्स को लॉन्च करने की क्षमता रखता है। छोटे से साइज छोटा होने के कारण इसका ईंधन भी कम जलता है। और एसएसएलवी ये हमारे ISRO की एक नई उपलब्धियों में से एक है। इसको ऑलरेडी हमने यूज करना शुरू कर दिया। आपको ऑलरेडी दिख रहा होगा एसएसएलवी का एक फोटो तो ऐसा है जो ऑलरेडी लॉन्चिंग के समय निकाला गया है। आपको अगर ऐसे लगता हो कि ISRO सिर्फ सैटेलाइट ही बनाती है और लॉन्च व्हीकल ही डिजाइन करती है, तो ऐसे नहीं है। ISRO के कई सारे अलग प्रोजेक्ट है, उनमें से एक प्रोजेक्ट आपको दिखाऊंगा जिसको हम कहेंगे कि ISRO के अलग प्रोजेक्टों में एक है भुवन नाम का प्रोजेक्ट। आपने गूगल मैप यूज किया ही होगा, आपने गूगल अर्थ भी यूज किया ही होगा। गूगल मैप और गूगल अर्थ की तरह ही काम करने वाला भारत सरकार का ISRO का यह एक प्रोजेक्ट है जिसको हम भुवन कहते हैं। गूगल मैप और गूगल अर्थ से कई गुना ज्यादा इसका रेजोल्यूशन है। और आपको कई बार सवाल पड़ता होगा कि टीचर लोग इतने हाई रेजोल्यूशन एरियल इमेज लाते कहां से है? ओके, भुवन में से वो इमेजेस आती है। कभी आप कोशिश कीजिएगा भुवन के वेबसाइट पे जाने की और उस उनका सॉफ्टवेयर जो है उसके अंदर से अलग-अलग लोकेशंस को देखने की, आपको ध्यान में आ जाएगा कि इसका resolution Google map Google Earth के गुना कई गुना ज्यादा रेजोल्यूशन है। और उसमें फीचर्स भी बहुत सारे हैं। टू डी थ्री डी मैप के अलावा आपको एलिवेशन कैलकुलेटर ऐसे कई सारे वहां पे डेवलपमेंटल फीचर्स मिलेंगे।
भारत सरकार को उनके अलग-अलग प्रोजेक्ट्स में मदद करने के लिए ये भुवन नाम का सॉफ्टवेयर ISRO ने बनाया, खुद के सैटेलाइट का इस्तेमाल करके बनाया। ISRO के वैज्ञानिक दिन रात एक करके हमारे देश की उन्नति के लिए अलग-अलग मुकाम हासिल करते हैं। मुझे यह भी पता है कि आप सब लोग जब पढ़ाई कर रहे हो तो आपका भी सपना यही है कि किसी दिन मैं देश के लिए कुछ ऐसा कर जाऊं जिसकी वजह से देश की बहुत उन्नति हुई है, ऐसा नाम हो। आपके इस प्रयत्नों के लिए मेरी ओर से पूरी पूरी शुभकामना है। जल्द ही ऐसा और इंफॉर्मेशन लेके मैं आपको मिलने आऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद।